हाई फ्रेंड्स गुड़ीबनिंग नमस्कार दोस्तों फिर जो स्वागत है आपका अपने चनले टॉटल मॉलेज पर दोस्तों आज के वीडियो में बात करूंगा समास के बारे में और जब वीडियो खत्म होगा तो आप आसानी से समास को समझ पाएंगे आसानी से पहचान ठीक है तो इसके लिए में आपको चार पंक्तिया नोट करवाऊंगा कविता के फॉर्म में होंगी वो पोहम के फॉर्म में तो अब याद कर लेंगे तो फिर आपको समास पहचानने की कोई हो सकता नहीं होगी उसके लिए कुछ और परिच्छोप होगी परिच्छा में जो पहले तो पुछा जाता कि समास का शब्द का शाब्दी करते हो क्या होता है तो छोटा रूपिया संशिफ्ट ठीक है कि समास किसे कहते हैं पूछा जाए आपसे तो दो या दो से अधिक शब्दों से ठीक है अगर वन आये तो होती हो संदी यहां हम गलती करते हैं शब्द जो मिलते हैं तो होता है आपका समास और जब वन मिलते हैं होती है आपकी संदी ठीक है तो दो या दो से अधिक नए शार्थक सब्द को हम समास कहेंगे और जब बने मिलेगा क्या होगा वो समास होगा एक प्रशन आवर आता है कि समास ये देखे रहे हैं समास, समासिक शब्द और समस्त पद क्या है कुछ एक हम पुछा जाए है कि समासिक पद ये और समस्त पद भी कहेंगे ठीक एक्जाम पर देख लेते हैं इसे रसोई के लिए घर यहाँ भक्ति क्या यूज हुए है के लिए जब के लिए हमने किया कि ये लोफ हो गया इसका जिवख्ति का कौन सा शब्द बना रसोई घर बनाओ ठीक है तो ऐसे हम पचान लेंगे एक प्रश्न ओर आता है कि पूरूपद उत्तरपद क्या है जो पहले आता है जो पूरु में आ गया हो कि है पहले जवाएगा ववगा पूरूपद जो बाद में आएगा वगया उत्तरपद और यू सारे मिलकर बनेगे क्या हो जाएगा आपका शमस्त पद, यसे बिद्याले के आपे यह आपका समस्त पद ठीक है, बिद्धया के आपेfahr पूरोपद आले के आपेः अवदधर पद ठीक है समास के च्चफ बेद होते हैं यह कैसे याद करें, समास में कितने 1 है 3 है इसको या तो 2 से गुणा कर दीजिए मुटलिप्लाइ कर दीजिए या तो इसमें एक शब्द है मास साल में कितने मास होते हैं 12 उसका अधा कर दीजिए यानि 6 ठीक है तो आपको मुखेता बेद कितने हैं 6 अभी याद हो गया होगा अब चलते हैं ट्रिक में ठी दीजिए तो आपको पता है तो मैं इस बजाए चर्चा नहीं कर रहा हूँ आप देखते हैं ट्रिक या आपको नोट करकर याद करेंगे द्वंद में और चिपे ठीक है जब हम बिग्रह करेंगे तो हमें क्या मिलेगा और वहां पर और चिपा होगा एक्जामपल देखने पता समझ में आएगा हमें द्वंद में पहला गर्णा पत गर्णा मतलब काउंटिंग नंबर आएगा ठीक है जब गर्णा वाला पत आएगा वो क्या होगा आपका द्वंद में बीच में कारक चिंचिपे ठीक है आठ कारक है लगिन इसमें 6 कारकों का इस्तमाल होता है कार पर विशेशन होगा अन्य अर्थ छिपे जिसमें बहबरी समास कहावत है और जो अन्य अर्थ देखा क्या होगा वो बहबरी समास होगा तो इसको लिख के आप याद कर लें असानी से आप समझ पाएंगे चलिए देखते हैं गतंडय होता है। इसमें कौन रहता है। इसमें कौन सा पत परधान होता है। तो द्वंद में आपका पहला पद प्रधान होता है और दोनों पद क्या होते हैं कभी-कभी बिलोम जैसे माता और पिता है देखने हैं माता का बिलोम क्या होता है उल्टा तो आपको पता है पिता होता है धर्म का उल्टा क्या होता है अधर्म होता है तो बिलोम होते हैं कभी कभी यहां मिलता है जैसे आप एक्जाम्बल देखें धर्म या अधर्म यह या अपियस ठीक है तो यह चीज है आपका द्वंद समय लेंगे तो यहां मिलता है इसमें मात और पिता पेचाने के यह अधर्म भी पढ़ते है यहां प्छाने के लिद्हिति पाणने के लिए द्वंद समास को ठीक है आगे बढते हैं द्विगु में पहला गर्णा पदावत है गर्णा मतलब काउंटिंग नंबर यहां लिख दिया, पुरु पद क्या होगा, पहला पद, पुरु का मतलब क्या है, पहला, पहला पद कैसा होगा, संख्या वाची होगा, इसमें समु या समहार का ग्यान होता है, देखते हैं, example, सब्त सिंदु, जैसे मिला सब्त का मतलब क्या है, साथ, तिर लोग, तीन लोग चौराहा चार राहा तो जैसे में मिल गए नंबर हमने पता के लिए कौन समास है ये दिगू समास है जैसे अलग करेंगे तो और क्लिए हो जाएगा साथ सिंदू का सम्मू सम्मू और समहार ही मिल गए तिन लोकों का समहार, चार रहों का समू, तो हमें नम्बर मिल गए, दिगू हो गया, ठीक है, और जहां समू अ समहार मिल गए औभी क्या हो गए हमारे, दिगू हो गया, तो यह प्रिक है आपको याद करने का, अगला है तत्पुरु समास, बीच में कारक चिन छिपे समास के भी नियुक्त्र होते हैं, समास के भी भेद स्काँचनी 2022 को है, जैसे हमें को मिले गाला करने पर कौन सामास हो जाएगा, करम कारक तो हम पता है, हमें कारक ये कारक ये कारक ये कारक ये नहीं है, ततत्पूरुष समास को मिल गया, क्या ये, कारक का चिन नहीं हो गया, ये ततत्पूरुष समास हो गया, जेव को कतरने वाला को मिल गया यहां पे अभी कारक है, कौन साथ ही हो गया समास है? करन और थोड़ा पदान में अंतर समझ लीजी आपकि करन और अपदान में क्या होता है? करन में सास का भाल जास है, मैं हात से खाता हूँ के लिए हैं ूरह थो हुद में, परलै के लिए कि लिए डिखतोु पालिया पाल Bearab को रिख्रें Allen and Dal Gul देखते हैं तुल्षे द्वारा रचित द्वारा अगया यह भी का रिख से उनला क дело हो गया संपर्दान का चिन क्या है के लिए है फिल्गुकों के लिए है कैसा सम्पर्दान का का चिन LET हो पहार लग हो गया जैसे किस आ चिन है अपादान का रख्कящ दोगा जैको इस एक स्दें हो अगल्या संबंध ततपुरुस काके की रारेडी आपको पता है इसका होता है तो जैसे संबंध में अलग ही हमने मिल गया प्रेम का सागर का किसका चिन है संबंध कारक का समास कौन सा होगा फिर संबंध ततपुरुस समास होगा ठीक है वैसे देखलते है अधिकरण का होता है म पेपर तो जैसे हमने लग्या क्या है वन में वास तो कौन सा होगा ये किसका चिन है अधिकरण कारक का है तो समास कौन सा होगा अधिकरण ततपूर समास हो जाएगा गोडे पर सवार पर किसका है तो ये भी आपका अधिकरण कारक चिन है तो ये कौन सा हो जाएगा आपका अ अव्य होगा और पहला पद इसमें प्रधान होता है ठीक। अभ्य बहुत से लोगों वो समाज में नहीं आता है जो जादा हिंजिनी पढ़ते यहां सम्फरों सब्सक्राइब कैए अब याद रहा है ने फिरस थे लिए जो घण सी और myself चल्राइम ढूरते हैं चीर एंता है था कैम जिन जमत बें जब करफे भलदा है ठीक है जैसे देख लें आप यथा सक्ति क्या है उपसर्ग है यहां भी उपसर्ग है ठीक है बाद में शब्द लग के इसके अर्थ बदल दी इसने यह भी है जब ऐसे उपसर्ग टाइप के भी अगर सिंपल ही आपको अव्वय याद नहीं हो रहा है तो आप उपसर्ग समझ आविभाव में रिपएव में जब एक शब्तुय हो जाए, alltså the again कौछ से समास हो गया ही यह का अवểmिभाव समास हाथ हो बार आ गया यह भी हो गया आपका अविभाव समास यानि जब है कोण करते है 그러iennent करम इ스ेष्ता ड्राम निंसित्ष प trach क्लिश.. Mel говорит और Light अगला है करमधार क्या करता है विशेष्टा बतावत है विशेष्टा बताने काम करता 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 है विशेष्टा बत के किया करेगा आपको आपको 20 रूपी देगा मकलें विश्यसता पताने कारे करेगा जैसे नियल कंतна , नेल कंट क Gregory है कर रहें क्या क concret meters है कि रंग है क्या कर रहरा हम कंट की बिश्यसता पतारा है कrant कैसा है नेला है आनंद है कैसा प्रम है आनंद ठीक है दुनों के हैं विशेस्थकाण है, देख रहे हैं देख रहे हम लगा लांग छिल तो इस मेरे सर रहा है तो आम समझा क्या है वहारा है कि कला सर रहा है, कल्या विशेस्थक बसा ने जो वहारे तो फो के समय नियखता है is can in the अगला है बहुबरी, बहुबरी का क्या है, कि बहुबरी ही अर्थ चिपे जिसमें बहुबरी ही समास कहा होता है, जिसमें हम जो शब्द पढ़ रहे हैं उसका वो अर्थ ना होके, कुछ और अर्थ होतों क्या होगा, वो बहुबरी ही समास होगा, और इसमें दोनों में से प्रधान होता है जासे लंबोदर की अगए को अग्रीच को परफियरे जिसका लगें बातिसकी ओर यह आप यहांपट रावणगी जो हम पढ़ रहे हैं उसका वह अर्थ ना मिलके अन्य अर्थ हमें मिल रहा है अन अर्थ छिपे जिसमें बहुबरी समास कहा होते है निशाचर निशा में विच्राण करने वाला यानि रागचस्तु यह हमारा बहुबरी समास है यह ठीक है दुग में पहला गड़ना पद है नमबर वाल आएगा दुग में बीच में कारक चिन है जो आठ कारक खने लगे का आप जो चेयाद रकने है ठीक है वह ठीक है वो छिपे में तर पूरु समास होगा वो पहला पद अवय होगा उसमें हो थाओ समास होगा और क्रमधार क्या कर बिशिस्ता बताएगा यनि बिशिसन होगा आपका करमधार्य होगा और अनर्थ जो बताएगा जिसमें अनर्थ चिपा होगा वह बहुत बरी समास होगा तो आप इसको लिख के याद कर लें फिर आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है तो अगर आपको वीडियो अच्छा